हेलो दोस्तों, आप लोग भी अगर किसी भी योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं या फिर आप लोग किसी भी एग्ज़ाम के लिए ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो वहाँ पर आप लोग जो भी Documents अपलोड करते हैं वहाँ पर उस डॉक्यूमेंट का साइज़ मैक्सिमम 100 kb से कम होना चाहिए। और कभी-कभी ये होता है कि आपके Documents का साइज़ 50 kb से भी कम यानी कि 50 kb से भी कम होना चाहिए। तो आप लोग अपने डॉक्यूमेंट या फिर अपने फ़ोटो को किस प्रकार से रिड्यूस कर सकते हैं यानी कि उसका साइज़ कम कर सकते हैं। ज़्यादातर ऐसा होता है जब हम किसी भी फ़ोटो को खींचते हैं तो वहाँ पर उसका साइज़ 2 MB या फिर 4 MB का होता है और हम लोगों को ये पता नहीं होता है कि इसका साइज़ हम किस प्रकार से कम करें। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिन तरीकों से आप लोग अपने फ़ोटो या फिर किसी भी Documents का साइज़ कम कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को ऑफलाइन ही आपके फ़ोटो या फिर Documents का साइज कम करने का तरीका बता देता हूं। इस तरीके से अगर आप लोगों के मोबाइल में इंटरनेट नहीं भी है तो भी आप लोग अपने Documents का साइज कम कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक फ़ोटो पहले से ही खींच कर रखा है। अब मान लेते हैं इसका साइज हमें कम करना है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को अभी इसका साइज़ दिखा देता हूँ कि कितनी MB का है। तो मैंने यहाँ पर आई बटन पर एक बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये फ़ोटो अभी 2 MB का यानी कि 2 MB का है और हमें इस फ़ोटो को 100 kb से कम का करना है। तो आप लोगों को सिंपली से क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है एडिट का, आप लोगों को एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को इस photo को क्रॉप कर लेना है। आप लोगों को क्रॉप वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद आप लोगों को इस प्रकार से इस photo को क्रॉप कर लेना है। यानी कि आप लोगों को जितना फ़ोटो यूज में लाना है आप लोगों को उतने ही फ़ोटो को इस प्रकार से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को इसे क्रॉप करने के बाद यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को डन कर देना है। जैसे ही आप लोग डन करेंगे तो अब इस photo का साइज कम हो चुका है। मैं एक बार फिर से आप लोगों को आई बटन पर क्लिक करके दिखा देता हूं। मैंने यहां पर क्लिक किया, उसके बाद आप लोग देख सकते हो इसका साइज मात्र 89 यानी कि नवासी के बी का रह गया है। तो इस प्रकार से भी आप लोग अपने फ़ोटो का साइज कम कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि आप लोग ऑनलाइन किस प्रकार से अपने फ़ोटो या फिर Documents का साइज कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले ओपन कर लेना है अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर सर्च कर देना है resize image डॉट नेट और आप लोगों को सर्च कर देना है। जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे तो ये वेबसाइट आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर भी बहुत ही सिंपल तरीका है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है। यहाँ पर अपलोड एन इमेज वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग जिस भी Documents का साइज कम करना चाहते हैं आप लोगों को उसी Documents को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। मान लेते हैं हमें इस डॉक्यूमेंट का साइज कम करना है, हमने इस Documents को सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद डन कर देना है।
यहाँ पर आपकी इमेज अपलोड हो जाएगी। इमेज अपलोड होने के बाद आप लोगों को यहाँ पर सबसे नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को तीन क्वालिटी दिखाई देंगी, बेस्ट क्वालिटी, नॉर्मल और प्रोग्रेसिव। तो आप लोगों को यहाँ पर नॉर्मल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आप लोगों को इसे इस प्रकार से यहाँ पर कम कर लेना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है resize image, आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ देर वेट करना पड़ेगा, उसके बाद इस photo की क्वालिटी कम हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पहले 2.2 MB का ये Documents था और अब 124 kb का हो चुका है और हमें 100 kb से भी कम का करना है। तो हम यहाँ से इसे थोड़ा और कम करेंगे और उसके बाद resize image वाले ऑप्शन पर एक बार फिर से क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हो 101 kb का रह गया है। इसी प्रकार से आप लोगों को अपने हिसाब से यहाँ से कम कर देना है और फिर से resize image वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हो इसका साइज ओनली 85 यानी कि पिचासी के बी का रह गया है। अगर आप लोगों को इसका साइज और कम करना है तो आप लोगों को इसे और कम कर देना है और उसके बाद resize image वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हो मात्र इक्यासी के बी का रह गया है और अब आप लोगों को इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है डाउनलोड इमेज, आप लोगों को इसे पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपसे परमिशन मांगेगा तो आप लोगों को इसे डाउनलोड कर लेना है। तो ये देखिए सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। मैं ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो दोस्तों आप लोग इस डॉक्यूमेंट को देख सकते हो जो मैंने अभी रिसाइज किया था। तो दोस्तों इन दोनों तरीकों को यूज़ करके आप लोग अपने किसी भी photo या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट को रिसाइज कर सकते हो, यानी कि उसका साइज कम कर सकते हो और उसके बाद आप लोग ऑनलाइन फॉर्म भरते समय उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हो।